आज हम लेकर आए हैं बहुत ही प्यारी हलवाई स्टाइल वाली कुरकुरी चटपटी रेसिपी जो आप आसानी से घर पर बना सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ आप लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यहाँ पे मैं ले रही हूँ हाफ़ के जी अरबी। ये मैंने लंबे साइज़ में ली है। अरबी का हम ऊपर का और नीचे का हिस्सा काट देंगे और छुरी की सहायता से इसे हम सभी अरबियों को इसी तरह से साफ़ करेंगे। तो दोस्तों, ये आज की रेसिपी बहुत ही मस्त बनने वाली है। आप हलवाई और रेस्टोरेंट में भी जाके ये अरबी की सब्ज़ी कभी खाई होगी तो आपने देखी होगी, बहुत ही टेस्टी लगती है। हलवाई भी जो बनाती हैं बहुत ही मस्त बनती है। उसी तरह से आज हम ये बनाएंगे और आपने एक बार बना ली तो आप बाकी की सब्जियां सब भूल जाओगे, ये गारंटी है मेरी। आप सभी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। ये बहुत ही मस्त चटपटी ये रेसिपी बनती है। अब सभी अरबियों को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने सभी अरबियों को छील लिया है यहाँ पर। अब हाथों पे हम तेल लगाएंगे। बहुत लोगों की शिकायत होती है कि अरबी काटते वक्त खुजली होने लगती है हाथों पे, तो आप उसे काटने से पहले हाथों पे अच्छे से तेल लगा के अच्छे किसी कपड़े साफ से साफ़ कर लें और फिर अरबी को काटें। आप देख सकते हैं मैं अरबी को यहाँ पे लंबे लंबे साइज़ में काटूंगी, क्योंकि हलवाई स्टाइल वाले जो बना रही हैं तो वो भी इसे लंबे साइज़ में ही काटते हैं। और ये बहुत ही मसालेदार और चटपटी रेसिपी बनती है। इसे ज़्यादा पतला भी नहीं काटना है, हम थोड़ा सा मोटा रखेंगे। अगर ज़्यादा पतली कर दी तो हमारी अरबी की, की जो सब्ज़ी है बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। आप देख सकते हैं बस इतने साइज़ में हम इतना ही मोटा मोटा अरबियों को काटना है लंबे साइज़ में। आप देख सकते हैं मैंने सभी अरबियों को अच्छे से काट लिया है। अब हम इसे पानी डालकर अच्छे से वॉश करेंगे। इससे क्या होता है, हमारी अरबियों में जो एक्स्ट्रा चिकनाहट सी होती है वो निकल जाएगी और हमारी अरबी जो है एकदम कुरकुरी और फरेरी बनेगी। सभी अरबियों को हम अच्छे से निकाल के साफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं पानी कितना चिकना निकला है इसमें। इसी तरह से हम साफ़ करेंगे और इसे दोबारा से हम फिर साफ़ करेंगे। वैसे दो तीन बार इसी तरह से हमें ट्राई करेंगे और अच्छे से वॉश कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी अरबियाँ सभी अच्छे से वॉश हो चुकी हैं। अब यहाँ पे हमें कॉटन का कपड़ा लेंगे, इसे बिछा लेंगे और अरबियों को हम इसी पे फैला देंगे। सभी अरबियाँ हम इसी से फैलाएंगे। इससे क्या होगा कि हमारी अरबियों में जो पानी है एक्स्ट्रा वो सभी ड्राई हो जाएगा। जब हम इसे फ्राई करें तो उसमें पानी ना हो। अच्छे से वॉश करके इसे साफ़ कर लिया है। अब सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी अरबी बिल्कुल एकदम ड्राई है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब अरबियों को हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, सभी अरबियाँ एक साथ नहीं डालेंगे।
दोस्तों, हमें यहाँ पे अरबियों को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इतना ही करना है कि हमारी अरबी पक जाए। अगर ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर कर दिया तो हमारी अरबियाँ बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेंगी, टाइट हो जाएँगी, तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। आप देख सकते हैं हमारी अरबी एकदम फ्राइड हो चुकी है। बस इसी तरह की हमें अरबी चाहिए। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। सभी अरबियों को हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने सभी अरबियों को निकाल लिया है। मैं आपको यहाँ तोड़ के दिखा रही हूँ। बिल्कुल हमारी अरबी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। बस इससे ज़्यादा हमें गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना है। हम यहाँ पे एक टेबल स्पून बड़ा ऑयल लेंगे, हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा मेथी दाना डालेंगे। इससे क्या होता है, हमारी अरबी बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनती है। एक टेबल स्पून कटा हुआ अदरक डालेंगे। मैंने थोड़ा यहाँ जीरा कम डाला था तो मैं थोड़ा सा जीरा और डाल रही हूँ और सभी को हम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे पाँच छः साबुत हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों, हमें प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ ट्रांसपेरेंट हो जाए बस इतना ही भूनना है। प्याज हमारा भून चुका है। यहाँ पे अब हम हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, half table spoon chilli flakes डालेंगे। अगर आपके पास पाउडर है तो आप चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। टेस्ट अनुसार यहाँ पर नमक डालेंगे। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, इससे हमारे अरबी में बहुत ही अच्छा कलर आता है। एक टेबल स्पून हमें सब्जी मसाला डालेंगे, हाफ टेबल स्पून धनिया साबुत कुटी हुई डालेंगे। यहाँ पे एक टेबल स्पून मैं पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ। इससे हमारी जो अरबी है बहुत ही मस्त और खुशबूदार बनेगी। अगर आपने इसे एक बार ट्राई किया तो ज़रूर आपको बहुत पसंद आएगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना मेरे कहने पे। अब हम यहाँ पे सभी अरबियों को डाल देंगे, सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी मसाले हमें अरबियों पे कोट कर लेने। आप देख सकते हैं सभी अरबियों पे हमारा मसाला अच्छे से चिपक चुका है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है हमारी अरबी। अब यहाँ पे हम हाफ टेबल स्पून आमचूर का पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू भी डाल सकती हैं, उससे भी हमारी अरबी है बहुत ही टेस्टी बनती है। अब हम इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे मसाले मसाले जो है अच्छे से मिल जाएं। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारी अरबी ऑलरेडी से फ्राई है तो ज़्यादा समय नहीं लगता है। आप देख सकते हैं हमारे सभी मसाले अच्छे से अरबियों में मिक्स हो गए हैं और बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। अब हम ऊपर से हरा कटा हुआ धनिया डालेंगे।
और सभी को हम एक बार फिर मिला लेंगे। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी प्यारी हमें हमारी अरबी बनी है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल की तरह, खिली खिली एकदम, बिल्कुल चिपकी हुई नहीं है। आप इसे पराठे के साथ या पूड़ी के साथ अब लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, आज की आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और शेयर ज़रूर।